हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? होप सो आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। स्वागत है आप सभी स्टूडेंट का ज्ञान सागर क्लासेस में। ज्ञान सागर क्लासेस एक एक्सक्लूसिव इंस्टीट्यूट है जहां पर आपको फाउंडेशन से लेकर के प्लेसमेंट तक की तैयारी करने को मिलती है। और अगर मैं बात करूं प्लेसमेंट की तो इंडिया का सबसे हाईएस्ट कैंपस प्लेसमेंट्स भी आपको ज्ञान सागर क्लासेस से देखने को मिलते हैं। तो चलिए स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं अपनी मार्गदर्शन सीरीज के बारे में। तो मार्गदर्शन सीरीज में हम आ चुके हैं आज C M A intermediate paper number eleven financial management and business data analytics वाले सब्जेक्ट पर। तो अब हम इस सब्जेक्ट से रिलेटेड बात करते हैं कि अब हमारी एग्जाम की प्रिपरेशन को लेकर के क्या बातें इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ध्यान में रखनी है, या अगर मैं बात करूं तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर किस तरीके से अपने को पढ़ाई करनी है, प्रायोरिटी कैसे रखनी है, कौन सी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं इस वक्त एग्जाम के अंदर देख करके जाना, उन सबको लेकर के हम इस मार्गदर्शन सीरीज के अंदर अब बात करते हैं। तो देखिएगा, सब्जेक्ट में अगर मैं बात करूं तो हमारा सब्जेक्ट है financial management and business data analytics. Financial management जो है वो अस्सी मार्क्स की कवरेज रखता है, जबकि बिजनेस डेटा एनालिटिक्स आपकी बीस मार्क्स की कवरेज रखता है। बिजनेस डेटा एनालिटिक्स स्टूडेंट्स पूरा थ्योरेटिकल है और इसके बारे में आपको कैसे पढ़ना है वो अभी आगे जाकर के इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। और फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो है वो आपका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट कवर करता है। हालांकि फाइनेंशियल मैनेजमेंट में थ्योरी पार्ट भी है, पर कौन सा थ्योरी थ्योरी पार्ट पे आपको फोकस करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर समझाने वाला हूं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट को लेकर के कि किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी आपको प्लान करनी है, उसको लेकर के अब अपन बात करते हैं। देखिएगा, देखिए सबसे पहले मैं इसके इंडेक्स से मैं बात करता हूं कि कौन से सब्जेक्ट्स, कौन से हेडिंग्स हैं जो कि सबसे ज़्यादा मार्क्स आपके कवर करते हैं और जिसको हमको पहली प्रायोरिटी देनी है। देखिए अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको सात मॉड्यूल दे रखे हैं, मतलब सात एक प्रकार से सेक्शन बने हुए हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। इसके अंदर अगर बात करें तो आपको पंद्रह परसेंट वाले मार्क्स के जो कवरेज दिखाई दे रहे हैं, एक तो आपका है ये वाला सेक्शन, एक सेक्शन ये है एंड एक सेक्शन ये है। ये तीन जो हैं ये इंपॉर्टेंट पार्ट के अंदर मैं बात करूं तो देखिए यहाँ पर जो कैपिटल बजटिंग है वो अपने आप में एक सिंगल चैप्टर है, वो सिंगल चैप्टर अकेला पंद्रह परसेंट मार्क्स को कवर कर रहा है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो वो आपका क्या हो गया, कैपिटल बजटिंग, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी में मैं इसको रखूंगा। इसके अलावा वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, हालांकि इसके अंदर रिसीवेबल मैनेजमेंट जो कि क्रेडिट पॉलिसी है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट और कुछ एक सेक्शन कवर है, बट वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का जो अपने आप में एक पूरा चैप्टर है वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है और वो भी एक तरीके से देखा जाए तो अकेला चैप्टर है जो कि पंद्रह मार्क्स को कवरेज करता है, तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो ये दो तो मैं आपको बता देता हूँ, अच्छी तरीके से आपको पढ़ करके जाने हैं। तीस परसेंट का मतलब ये है कि इंस्टीट्यूट तीस परसेंट बोल रहा है, चालीस नंबर और पचास नंबर तक के क्वेश्चन भी आपको इसमें से देखने को मिल सकते हैं।
क्योंकि स्टूडेंट आपका जो पेपर आता है वो टोटल एक सौ तीस एक सौ बत्तीस मार्क्स का पेपर आता है, तो इसका मतलब आपका कवरेज थोड़ा ज्यादा भी हो सकता है जितना ये कोट कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंगली। अब देखिए आगे की बात। अब इसके बाद टूल्स फॉर फाइनेंशियल एनालिसिस वाले चैप्टर में तीन इंपॉर्टेंट चैप्टर हमको देखने को मिलेंगे। अभी आगे जाके इसके बारे में बात करूंगा मैं। एक है रेशियो एनालिसिस, एक है फंड फ्लो स्टेटमेंट और एक है कैश फ्लो स्टेटमेंट। मैं आपको बता देता हूं, रेशियो एनालिसिस का सवाल आपको कंफर्म एग्जाम में देखने को मिलता है और फंड फ्लो कैश फ्लो में से कोई एक स्टेटमेंट आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो पंद्रह परसेंट की कवरेज आपकी यहां से आती है। इसके बाद एक सिंगल चैप्टर है आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल का, अकेला चैप्टर आपको टेन मार्क्स कवर करता है। और एक है फाइनेंसिंग डिसीजन ऑफ फर्म, जिसके अंदर आप कैपिटल स्ट्रक्चर देखने देखते हैं चैप्टर, डिविडेंड पॉलिसी आपने पढ़ा है, लीवरेज पढ़ा है, E B I T E P S indifference curve पढ़ा है, तो ये चैप्टर कवर करते हैं टेन मार्क्स। इसमें एक सिंगल चैप्टर जो है वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल, वो टेन मार्क्स की कवरेज कर रहा है। और इसके अलावा बात करें फंडामेंटल्स ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, जो बेसिक थ्योरी का पार्ट है, ये है फाइव परसेंट का, और instruments and institutions in financial market के अंदर टेन परसेंट मार्क्स यहाँ पर कवरेज होती है। अब इसकी थोड़ी सी डिटेल बात करते हैं। डिटेल बात का मतलब हर एक सेगमेंट के अंदर, मॉड्यूल के अंदर क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, किसको सबसे ज्यादा फोकस करना है, इसको लेकर के अब मैं बात करता हूं। तो चलिए देखेंगे। अब अब देखिएगा, सबसे पहले मैं मॉड्यूल नंबर वन से स्टार्ट कर रहा हूं, तो इसको देखेंगे आप। मॉड्यूल वन में सबसे पहले बात करते हैं फंडामेंटल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट। सबसे पहली बात, इसकी कवरेज रखी गई है फाइव परसेंट की। फाइव परसेंट का मतलब पांच नंबर के अप्रोक्सीमेट अगर इसको मैं कंसिडर करता हूं तो ये चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट नहीं है, इंट्रोडक्शन ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इसमें से क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा, ये मानते हुए मैं यहाँ पर कंसिडर करूंगा। क्यों? क्योंकि बाकी time value of money, risk and return, ये ऐसे टॉपिक हैं जिसमें से क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा। टाइम वैल्यू ऑफ मनी वाले कंसेप्ट में इंटरेस्ट कैलकुलेशन जो है बेटा, simple interest and compound interest, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके अलावा compounded annual growth rate C A G R का फॉर्मूला कैसे लगता है और एन्युटी एंड परपेचुइटी का कंसेप्ट क्या है, ये आपको जरूर से देखना है। तो इंटरेस्ट कैलकुलेशन में एक तो है सिंपल इंटरेस्ट एंड एक है कंपाउंड इंटरेस्ट। बेटा ये हमने बचपन में भी पढ़ रखा है और आपने CMA फाउंडेशन में भी पढ़ा हुआ है, तो ये पार्ट आपका वहां से कवर होता है और इसके जो क्वेश्चन दे रखे हैं वो भी आप निकाल लेंगे और कोई डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन होगा तो वो भी आप आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा एक मैंने बात करी सी ए जी आर की, कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट का एक फॉर्मूला आपको याद रखना है और एन्युटी एंड परपेचुइटी का एक एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, तो अकॉर्डिंगली आप इसको निकाल सकते हैं। एन्युटी के कंसेप्ट में एन्युटी ड्यू और एन्युटी इंटरमीडिएट के दो कंसेप्ट होते हैं, वो आपको ध्यान रखने हैं। कुल मिला के फोर फॉर्मूलाज हैं, तो फोर फॉर्मूलाज यहाँ पर आपको ध्यान रखने हैं। परपेचुइटी का एक सिंगल फॉर्मूला है, वो आपको ध्यान में रखना है।
तो अल्टीमेटली मैं कवरेज मानता हूं तो एक तो टाइम वैल्यू ऑफ मनी में से आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा इसके अलावा रिस्क एंड रिटर्न के अंदर बात करें तो रिस्क रिटर्न का मतलब ये है कि जब भी हम शेयर मार्केट में कोई शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करने जाते हैं तो इन्वेस्टर का पर्सपेक्टिव होता है कि उस शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करे जिस पर रिटर्न उसको सबसे ज्यादा मिले और रिस्क क्या हो कम से कम आ सके। हालांकि इस चैप्टर से रिलेटेड डिटेल बातें हम CMA फाइनल के अंदर स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट में पढ़ते हैं, बट यहां पर आपको कुछ चीजें मैं बता देता हूं क्या इंपॉर्टेंट है। एक तो आपको रिटर्न की कैलकुलेशन कैसे बनानी है और रिस्क की कैलकुलेशन कैसे बनानी है। रिस्क का मतलब है यहां पर स्टैंडर्ड डेविएशन की कैलकुलेशन कैसे बनानी है और रिटर्न की कैलकुलेशन अगर एक्चुअल डेटा गिवन है तो उसके लिए कैसे निकालना है, और अगर प्रोबेबिलिटी के बेसिस पर इंफॉर्मेशन गिवन है तो रिटर्न कैसे निकालना है। ये दो बातें, एक तो ये इंपॉर्टेंट है। एक आपने capital asset pricing model means C A P M model, या आपने कॉस्ट ऑफ कैपिटल के चैप्टर में पढ़ रखा है कॉस्ट ऑफ इक्विटी की कैलकुलेशन के लिए, तो वो सी ए पी एम का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए और वैल्यू पुट करनी आनी चाहिए। अकॉर्डिंगली एक इंपॉर्टेंट पार्ट बनता है आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव से। तो ये दोनों ही चैप्टर आपके जो है वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हैं, तो उस पर्सपेक्टिव से पांच मार्क्स की कवरेज आपके इन दोनों चैप्टर में से देखने को मिलेगी। अब इसके बाद हम बात करते हैं module number two. Module number two के बारे में मैं बात करूं तो ये पूरा जो है वो टेन परसेंट की कवरेज रखता है और मैं आपको बता देता हूं अगर आपको एग्जाम में थ्योरी आएगी तो इसी चैप्टर से आपको देखने को मिलेगी। मैं अभी इसके बारे में थोड़ी सी देर के बाद बात करूंगा, पहले प्रैक्टिकल की बात कर लेता हूं। अब इसके बाद हम मॉड्यूल नंबर थ्री की बात करते हैं, टूल फॉर फाइनेंशियल एनालिसिस। इसमें बेटा कवरेज जो है वो पंद्रह परसेंट मार्क्स की कवरेज आपको देखने को मिलती है। इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है, रेशियो एनालिसिस का। मैं बता देता हूं रेशियो एनालिसिस का क्वेश्चन आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा। जनरल तौर पे रेशियो एनालिसिस का क्वेश्चन हमको एग्जाम में बैलेंस शीट को बनाने को लेकर के आता है, मतलब इंफॉर्मेशन देगा प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो, टर्नओवर रेशियोज के बारे में, long term solvency ratios, short term solvency ratios के बारे में, और अलग अलग चीजें आपसे कैलकुलेट करवाएगा और बोलेगा कि बैलेंस शीट बना करके बताओ। तो ये रेशियोज के फॉर्मूलाज आपको याद होने चाहिए, प्रैक्टिस बनाए बनाना आना चाहिए और क्वेश्चन मैंने आपको बोला हंड्रेड परसेंट आएगा तो आपको जरूर से पढ़ करके जाना है। अब इसमें फाइनेंशियल स्कोर में एक अल्तमान जेड स्कोर मॉडल है, इसमें नाइनटीन एटी थ्री और नाइनटीन सिक्सटी एट मॉडल है, वो दोनों मॉडल के फॉर्मूले कैसे अप्लाई होते हैं और फाइनेंशियल पोजीशन किसी भी बिजनेस की कैसे निकालनी है, वो अल्तमान जेड स्कोर इसमें इंपॉर्टेंट है, इसको आपको देख करके जाना है। इसके बाद fund flow cash flow statement में से कोई सा भी एक स्टेटमेंट आपके सामने आ सकता है, तो आपको ये जो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस मुझे लगते हैं वो फंड फ्लो स्टेटमेंट के हैं, तो फंड फ्लो स्टेटमेंट आपको अच्छे से पढ़ करके जाना है। चलिए cash flow statement, fund flow statement में से मैंने बोला एक स्टेटमेंट आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, तो वैसे दोनों लगभग मिलते जुलते से कैलकुलेशंस होती हैं तो आप इसको कर सकते हैं, बट एग्जाम के पर्सपेक्टिव से अभी इंपॉर्टेंट पार्ट में फंड फ्लो स्टेटमेंट को कंसिडर करूंगा। चलिए नेक्स्ट आगे की बात करते हैं।
इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट आपका मॉड्यूल है कॉस्ट ऑफ कैपिटल का, जो कि टेन परसेंट की कवरेज करता है। एक एक इकलौता चैप्टर है, एक सिंगल चैप्टर मैं इसको कहूंगा, और ये सिंगल चैप्टर दस परसेंट का स्कोर कर रहा है, तो यानी कि ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके अंदर एग्जाम के अंदर जो आपको देखने को मिलेगा क्वेश्चन, वो मिलेगा weighted average cost of capital का सवाल। यानी कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल के अंदर हम करते क्या हैं, बैलेंस शीट में बेटा लायबिलिटी साइड पांच सोर्सेज होते हैं जिससे हम कंपनी चलाने के लिए फंड इकट्ठा करके लाते हैं, जैसे equity, preference, debenture, loan and reserve and surplus. ये पांच सोर्सेज के लिए इंडिविजुअल कॉस्ट ऑफ कैपिटल की कैलकुलेशन कैसे बनती है, means cost of equity, cost of preference, cost of debenture, cost of loan, cost of reserve and surplus यानी रिटेन्ड अर्निंग, कैसे बनाते हैं इसकी कैलकुलेशन ये आपको पता है। अब इन सब का combined weighted average cost of capital कैसे निकाली जाती है, वो इंपॉर्टेंट पार्ट है, एग्जाम में बड़ा सवाल इसको लेकर के बनता है। और अगर छोटे क्वेश्चन में बात करते हैं तो बेटा कॉस्ट ऑफ रिडीमेबल डिबेंचर्स और cost of redeemable preference shares, ये इंपॉर्टेंट पार्ट हैं। ये दो क्वेश्चन आपको अलग से देखने को मिल सकते हैं। तो मैंने आपको तीन बातें इंपॉर्टेंट क्या बोली हैं। एक तो weighted average cost of capital निकालना आना चाहिए। अगर आप छोटे क्वेश्चन के अंदर बात करते हैं तो cost of redeemable preference shares and cost of redeemable debentures, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। चलिए अब इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट, इसके बाद हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक जो है कि है कैपिटल बजटिंग। मैंने आपको क्या बताया, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हंड्रेड परसेंट सवाल एग्जाम में आएगा। अकेला सिंगल सिंगल चैप्टर जो है वो पंद्रह परसेंट स्कोर करता है, मतलब पंद्रह मार्क्स की कवरेज करता है। तो पूरा कैपिटल बजटिंग चैप्टर मैं कहूंगा आपको अच्छी तरीके से और ढंग से आपको पढ़ना है। अब बात कर लेते हैं सर ये चैप्टर बहुत बड़ा चैप्टर है, क्या इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो मैं आपको बता देता हूं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है रिप्लेसमेंट डिसीजन। अगर आप कोई एग्जिस्टिंग मशीनरी जो प्रमाइसिस में इंस्टॉल्ड है उसको हटा करके कोई नई मशीनरी लेकर के आते हो तो रिप्लेसमेंट डिसीजन लेते वक्त आपको क्या स्टेप फॉलो करते हैं करना है, कैसे कैलकुलेशन बनानी है, ये पूरी चीजें आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा इसमें एन पी वी पी आई, ये जो दो इंपॉर्टेंट पार्ट मैं बता रहा हूं। एक तो मैंने क्या बोला रिप्लेसमेंट, रिप्लेसमेंट वाले क्वेश्चन। इसके अलावा नेट प्रेजेंट वैल्यू या प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स मतलब पी आई के कैलकुलेशंस, ये आपको इंपॉर्टेंट पार्ट में है, ये आपको कवर करनी है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो एक I R R method है बट वो इंपॉर्टेंट नहीं है। और एक मैं बात कर सकता हूं इसका payback period method. Payback period जब एनुअल कैश इनफ्लो अनइक्वल हो तो इसका सवाल भी आपको देखने को मिल सकता है छोटे क्वेश्चंस में। बट मैं बता दूं बड़ा क्वेश्चन आपको देखने को कहां से मिलेगा, रिप्लेसमेंट में से देखने को मिलेगा या एन पी वी और प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स मेथड से देखने को मिलेगा। तो ये सेक्शन आपको जरूर से कवर करना है। <coughs> इसके बाद हम बात करते हैं इसके बाद हम बात करते हैं चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, आगे की बात करते हैं वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट के टॉपिक पर। तो वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट भी मैंने आपको बताया जैसा कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये भी अकेला एक सिंगल चैप्टर है जो कि पंद्रह परसेंट मार्क्स की कवरेज रखता है। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट मैं आपको बता दूं आसान चैप्टर है, इजी चैप्टर है, जिसमें पंद्रह परसेंट को आप स्कोर आसानी से कर सकते हैं। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट के अंदर अगर मैं बात करूं तो इसमें दो मेथड हमने पढ़े थे, एक तो था फोरकास्टिंग मेथड और एक था हमारा आ, एक तो फोरकास्टिंग और ट्रेडिशनल मेथड हो गया, और एक आपका जो था वो आ, जो सबसे इंट्रोडक्शन या ट्रेडिशनल मेथड जिसको बोलता हूं वो है। एक ट्रेडिशनल मेथड है और एक फोरकास्टिंग मेथड है। तो फोरकास्टिंग मेथड जो है मैं आपको बता दूं ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। फोरकास्टिंग मेथड का ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, तो फोरकास्टिंग मेथड आपको ढंग से पढ़ना है। इसमें एक आप कैश कॉस्ट बेसिस पर भी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट की कैलकुलेशन बनाते हैं। एक ये इंपॉर्टेंट पार्ट बताया मैंने, फोरकास्टिंग मेथड बताया मैंने आपको, कैश कॉस्ट बेसिस पर वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट की कैलकुलेशन कैसे बनानी है ये आपको मैंने बताया। एक यहाँ पर हम मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस की बात करते हैं, वो इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको आप स्किप कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं। तो ये दो इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, ये क्वेश्चन आपको बनाने आने चाहिए। मॉड्यूल के क्वेश्चन तो अपने को करके जाने ही है, उसमें तो कोई शक है नहीं। पास्ट एग्जाम के सारे क्वेश्चन जैसा कि मैं बताता आ रहा हूँ, हमेशा हंड्रेड परसेंट कोई भी चैप्टर आप पढ़ते हैं उस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आपने मॉड्यूल के सारे करने के बाद पास्ट एग्जाम के क्वेश्चन सभी खुद से हाथ से लिख करके सॉल्व करोगे, तब उसकी प्रैक्टिस आपके हाथ पर परफेक्ट बैठेगी। तो इसी तरीके से कोई भी चैप्टर आप पढ़ते हैं तो आपको उसके पास्ट एग्जाम के क्वेश्चन एटलीस्ट अपने हाथ से निकाल करके सॉल्व करके देखना है, तभी आपको ये पता लगेगा कि क्या मैं एग्जाम के क्वेश्चन बना पा रहा हूं कि नहीं, बना पा रही हूं कि नहीं। तो इस तरह से कॉन्फिडेंस बिल्टअप किया जाएगा। तो आपको करना क्या है, चैप्टर पढ़ो, उससे रिलेटेड मॉड्यूल के सारे क्वेश्चन सॉल्व करो और उसके बाद आ, अपने आप से खुद से आपको अपने आप से प्रैक्टिस बनानी है पास्ट एग्जाम के क्वेश्चंस की, तभी उसकी प्रैक्टिस को परफेक्ट माना जाएगा। तो ये वर्किंग कैपिटल का मैंने आपको मतलब बताया कि इसमें से क्या इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसमें आपका एक रिसीवेबल मैनेजमेंट के अंदर एक टॉपिक आता है क्रेडिट पॉलिसी, आप स्किप करना चाहें कर सकते हैं, इसके क्वेश्चन देखने को मिलता नहीं है। पेबल मैनेजमेंट कुछ नहीं है, ऐसा खास पढ़ने को नहीं है। इन्वेंट्री मैनेजमेंट में भी कुछ नहीं है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में थ्योरी पार्ट है, इसको भी आप देख सकते हैं, अदरवाइज कोई इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है। इसमें मैंने आपको बताया ये मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस का कैलकुलेशन हम पढ़ते हैं, कैलकुलेशन पढ़ते हैं, और ये भी खास इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में नहीं आता है, बट ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है तो अकॉर्डिंगली मैंने आपको बात बताई है। कमर्शियल पेपर ये थ्योरी थ्योरेटिकल बात है, थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से कंसिडर करना है, ये सब आप जानते ही हैं, थ्योरी खुद से भी पढ़नी है। अच्छा, अब इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट मॉड्यूल है हमारा financing decision of a firm, जो कि आपके टेन परसेंट की कवरेज करता है।
अब इस टेन परसेंट मार्क्स के अंदर मैं आपको बता देता हूँ चैप्टर क्या क्या है। एक तो है आपका कैपिटल स्ट्रक्चर का चैप्टर, एक है आपका जो वो है लीवरेज एनालिसिस का चैप्टर, एक है आपका E B I T E P S indifference curve और एक है आपका डिविडेंड डिसीजन का चैप्टर। बेटा एक दो तीन चार चैप्टर इसमें कवर करते हैं दस मार्क्स के अंदर। बात आती है सर इंपॉर्टेंट क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट पहली प्रायोरिटी पर मैं दूंगा लीवरेज एनालिसिस को। लीवरेज में ऑपरेटिंग, फाइनेंशियल और कंबाइंड लीवरेज आपको कैसे निकालना है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको आपको पहले कवर करना है। इसके बाद E B I T E P S भी आपका एग्जाम में अभी कुछ टाइम से पूछा जा रहा है, तो मेरे को ये लगता है ये इंटरेस्ट अलग इंपॉर्टेंट पार्ट है। बट डिविडेंड डिसीजन और कैपिटल स्ट्रक्चर में जो मोदिग्लानी मिलर अप्रोच है बेटा, दोनों के अंदर मोदिग्लानी मिलर अप्रोच है, वो इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसको जरूर से कवर करना। हो सकता है डिविडेंड में से या कैपिटल स्ट्रक्चर में से किसी में से एक बार मोदिग्लानी मिलर अप्रोच से कोई क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। तो पहली प्रायोरिटी मैं इसको दूंगा, दूसरी प्रायोरिटी मैं डिविडेंड डिसीजन को दूंगा, तीसरी प्रायोरिटी मैं इसको दूंगा और चौथी प्रायोरिटी मैं इसको दूंगा, क्योंकि लेटेस्ट क्वेश्चन आ चुका है इसलिए मैंने इसको थोड़ा कम वेटेज दी है। तो इस तरह से मैंने आपको यहाँ बात बताई है। एक थ्योरेटिकल पार्ट आपका रह गया था जो कि मॉड्यूल टू में मैंने बात करी थी कि मॉड्यूल टू में से आपको दस नंबर का ये सेक्शन है, पूरा थ्योरेटिकल है हंड्रेड परसेंट, तो यानी थ्योरी का सवाल अगर बनेगा तो इसी में से बनेगा। एक सेक्शन आपके पास आता है जिसमें आप स्किप भी कर सकते हैं, तो मैं हमेशा बच्चों को गाइड ये करता हूँ कि ज़्यादा कोशिश आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की होनी चाहिए, क्योंकि थ्योरी के अंदर आप कितना भी बढ़िया लिखें जरूरी नहीं पूरे नंबर मिले, बट प्रैक्टिकल का अगर आंसर सही है तो आपको पूरे मार्क्स मिलते हैं। वर्किंग आपके प्रॉपर आनी चाहिए। और थ्योरी के अंदर लेकिन अगर आपको समझ में नहीं आ रहा या टाइम ज़्यादा कंज्यूम होगा प्रैक्टिकल वाले में तो आप थ्योरी पर आ सकते हैं, तो इसलिए इसको भी सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पढ़ना चाहिए। देखिए इसमें बहुत सिंपल सिंपल बातें हैं कि सबसे पहले financial institution R B I, Reserve Bank of India क्या है, कमर्शियल पेपर, एन बी एफ सीज कौन सी होती है, non banking financial corporations, insurance company, pension fund, तो ये कुछ बॉडीज हैं, इनके बारे में आपको थ्योरी का पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ से पढ़ना है, लिखना आपको मन से है। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ, इसमें अगर बात करें तो कमर्शियल पेपर आ, क्या होता है, repo rate, reverse repo rate क्या होती है, इसके अलावा प्रोमिसरी नोट क्या होते हैं, ये इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो कैपिटल मार्केट के अंदर जो इंपॉर्टेंट पार्ट है उसमें आपको क्या क्या देखना है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ बेटा मैं, ठीक है ना, तो ध्यान से देखते जाना आप। एक मैंने बताया rolling settlement and clearing house operation क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। I P O and F P O में क्या डिफरेंस है, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होती है, क्रेडिट रेटिंग कंपनी क्या है, ये मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट बताए। और प्राइमरी सेकेंडरी मार्केट में जो डिफरेंस है वो डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट मैंने बताया, ठीक है ना।
इसके अलावा मैंने यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पार्ट बताया वो भी आपको समझ में आ गया। इसमें बता देता हूँ मैं कमर्शियल बैंक क्या होते हैं, आर बी आई से रिलेटेड कुछ बातें, पेंशन फंड से रिलेटेड कुछ बातें आपको ध्यान में होनी चाहिए। और मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट के अंदर मैंने आपको बताया कि इसमें है commercial bill, commercial bill, commercial bill नहीं कमर्शियल पेपर, कमर्शियल पेपर कहूँगा मैं। और रेपो रिवर्स रेपो रेट पता होने चाहिए और प्रोमिसरी नोट पता होना चाहिए। ये मैंने इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट आपको बोला है। अच्छा, इसमें मैं एक छोटी सी बात बताने से रह गया था। Comparative and common size statement है, बिल्कुल आसान बात है, पाँच मिनट का चैप्टर है, ट्वेल्थ क्लास में भी आप पढ़ के आ चुके हैं, जरूर से देख करके जाना, हो सकता है इसका सवाल आपको इस बार देखने को मिल जाए। तो ये मैंने आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट का इंपॉर्टेंट पार्ट बताया। तो इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट क्या क्या है एक बार अपन गो थ्रू कर लेते हैं, ऐसे ही इसको समझना ध्यान से। देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूँ रेशियो का क्वेश्चन आपको कंफर्म मिलेगा, कैपिटल बजटिंग कंफर्म मिलेगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल कंफर्म मिलेगा और वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का सवाल आपको कंफर्म मिलेगा। क्या क्या इंपॉर्टेंट बताया ये आपको पता ही है। कैश फ्लो फंड फ्लो में से कोई एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट बताया वो आपको समझ में आ गया। टाइम वैल्यू ऑफ मनी या रिस्क और रिटर्न की कैलकुलेशन में क्या इंपॉर्टेंट है वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के अंदर पूछा जाएगा। इसके अलावा कैपिटल स्ट्रक्चर और डिविडेंड पॉलिसी में से आपको मोदी गिलानी मिलर अप्रोच पढ़ के जरूर से जानी है। लीवरेज का क्वेश्चन आपको कंफर्म देखने को मिल सकता है, पहली प्रायोरिटी है। और E B I T E P S को आप स्किप कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं। बाकी आपको सारा सेक्शन मैंने बता ही दिया है। तो ये सारे चीज़ें हैं, इसमें प्रायोरिटी आपको सेट करनी है जिसका क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट देखेगा देखने को मिलेगा। जो मैंने हंड्रेड परसेंट बताए हैं वो आपको पहली प्रायोरिटी पर रखते हुए आपको पढ़ाई करनी है। तो ये अपना फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पूरा एनालिसिस है और इसमें आपको किस तरीके से पढ़ाई करनी है ये मैंने आपको बता दी। तो बेटा आपको सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि आप पूरे कंसेप्ट जितने भी चैप्टर हैं उसकी थ्योरी कंप्लीट पढ़ें। पढ़ने के बाद उससे रिलेटेड प्रैक्टिकल क्वेश्चन आप मॉड्यूल के बनाएं। <clears throat> बनाते वक्त या देखते वक्त जरूरी नहीं है कि अब आप सारे क्वेश्चन निकाल पाओगे। आपने पूरे साल भर पढ़ाई करी है, मेहनत करी है, क्लास अटेंड करी है अगर प्रॉपर, तो आपके पास सारी वर्किंग क्लासरूम की नोट होगी। आपको उसको देखते जाना है, समझते चले जाना है। बट प्रैक्टिस हाथ से बनाना मैंडेटरी है, ज़रूरी है। और प्रैक्टिस आप एग्जाम में बेटा नहीं बना सकते, प्रैक्टिस आपको अभी बनानी पड़ेगी। तो आपने कोई भी, जैसे मान लीजिए आपने वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का चैप्टर उठाया, उससे रिलेटेड थ्योरी क्या लिखवाई है क्लासरूम में पढ़ी, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस क्या कराए हैं क्लासरूम में, उसको आपने क्वेश्चन आंसर गो थ्रू कर लिया, आपको पता लग गया कि किस तरीके से क्वेश्चन बन रहे हैं। अब आप पास्ट एग्जाम के क्वेश्चंस को देखेंगे, रैंडमली क्वेश्चंस को उठा करके आप क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। अगर आपने पूरा क्वेश्चन बना लिया तो कॉन्फिडेंस आपके हाथ में है, अगर नहीं बना पाए हो तो आपको उस पर काम करने की ज़रूरत है, उस पर वर्क करने की ज़रूरत है और वहाँ पर आप आइडेंटिफाइड करेंगे कौन सा चैप्टर हमारा वीक है और कौन सा स्ट्रॉन्ग है। तो ये सारा मैंने तरीका आपको बताया करने का। और जब आप एग्जाम देने जाते हैं तो एग्जाम के अंदर बेटा पॉसिबल ही नहीं है कि आप कुछ कर पाएँ, मतलब प्रैक्टिस बना पाएँ। आपको उस वक्त सिर्फ देख करके जाना है। और मैं एक और इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, जितना भी तैयारी आपने कर रखी है, जितना भी पढ़ रखा है, नया कुछ नहीं पढ़ना। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, एग्जाम वाले दिन, एग्जाम वाले दिन नया कुछ नहीं पढ़ना होता।
अगर आपको कुछ छूट गया है तो स्किप कर दो, छोड़ दो। अगर सरप्लस टाइम बच जाता है तो एक अलग बात है, अदरवाइज छोड़ दो। जितना आपने पहले से पढ़ रखा है बस उसको देख करके जरूर जाओ। जिस पर कॉन्फिडेंस है, आपको लगता है कि इसको देखने की जरूरत नहीं है, बावजूद इसके मैं आपको क्या कह रहा हूं, उसको देख करके जाना जरूरी है। तो अगर आपने जो पढ़ रखा है, जिसकी नोटिंग आपने प्रॉपर बना रखी है, उसको एक बार आप गो थ्रू करके जाओ, देख करके जरूर जाओ, और फिर उसको एग्जाम में जब आप जाएंगे तो आप कॉन्फिडेंस के साथ उस क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए, होप सो आपको मेरी ये सारी बातें क्लियर होंगी। तो आज का इस वीडियो सेशन के अंदर अब इसके बाद बात करेंगे बिजनेस डेटा एनालिटिक्स की। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट को लेकर के जो मैंने आपको मार्गदर्शन दिया है अकॉर्डिंग टू प्रिपेयर करके और आप अच्छा स्कोर करें, इस बात के लिए मैं आपको कहता हूं all the best, best of luck. चलिए, धन्यवाद।